Hello Guys, Welcome Back Review Medical YouTube Channel Guys, आज हम बात करेंगे अगर कोई लड़की मैनफोर्ष टैबलेट खा ले तो क्या होगा? यनि अगर कोई फिमेल धोके से या जान बूझ कर मैनफोर्ष टैबलेट खा लेती है तो क्या होगा? इसके बारे में बताएंगे वैसे तो मैंने मैनफोर्ष के और वीडियो फुल डीटेल में बना कर अपलोड किया है आप चाहे तो देख सकते हैं आज इसी पर बात करेंगे कि अगर लड़की मैनफोर्ष टैबलेट खा ले तो क्या होगा? चलिए गाईस बिना देर की शुरू करते हैं वीडियो को मैं हूँ डाक्टर हिमानजू और आप देख रहे हैं रिवी मेडिकल योट्यूब चैनल गाईस सबसे पहले हम बात करेंगे FDA यानि जो गौर्मेंट संस्ता है FDA Food Drug Administration उसमें साफ कहा है कि मैंफोर्ष टैबलेट जो है मेल के लिए होती है फिमेल्स को प्रिस्क्राइब नहीं की जाती है यानि फिमेल्स को या लेडिस को या लड़की को नहीं दी जाती है बाई चांस क्या होता है? अगर खा लिया दोके से या जान बुझ कर या फिर किसी में खिला दिया तो फिर क्या होगा? सबसे पहले समझते हैं इसका काम यानि मैंफोर्ष टैबलेट काम कैसे करती है? ठीक जैसे ये टैबलेट हमारे बोड़ी में जाती है बोड़ी में जाने के बाद जब बलड में पहुंचती है बलड में पहुंचने के बाद ये हमारे बलड रेशल्स होते हैं उनमें जो बलड फ्लो को बढ़ा देती है क्या करती है? बलड रेशल्स को रिलेक्स करती है और बलड फ्लो को बढ़ा देती है खास करके यह jenile area में क्या है हमारा genitive part जो होता है यानि penis size, penis ر Carnies के blood flow को बढ़ा देती है जिससे कि penis में तनाव बढ़ जाता है और timing बढ़ जाता है और penis strong हो जाता है जिससे हम partner को satisfy कर पाते हैं अगर इसी case में हम females की बात करें अगर females ने इस tablet को खाया जिससे कि उसमें sensation बढ़ जाएगा sensation बढ़ जाएगा तो आपको तो पता ही है फिर क्या होगा तो इसलिए क्या है कि females के private part में already बहुत sensation होता है इसलिए females को menforce tablet prescribe नहीं किया जाता है तो ये तो था कि इस तरह से काम करती है body में जाने के बाद menforce tablet अब अगर कोई females इसे ज़्यादा खा ले या फिर ये कहना overdose ले ले तो क्या होगा कि उसकी genial area में यानि private part में sensation बढ़ जाएगा sensation बढ़ जाएगा तो उसकी जो तेजना है वो भी बढ़ जाएगी उससे जो है उसका ज्यादा मन करने लगेगा इसके side effect की बात करें तो BP वाले patient को ये tablet नहीं देना चाहिए क्योंकि किसी का BP अगर बढ़ा है तो और बढ़ जाएगा उसे problem हो सकती है और अगर किसी को heart की problem है तो उसको भी इस tablet को नहीं दिया जाता है तो गाईज अगर आप इसके बारे में और detail में जानना चाहते हैं तो मैंने already video upload कर दिया है आप जाकर देख सकते हैं गाईज अगर कोई लड़की मैं फोश टेबलेट को खा ले तो क्या होगा आपको पूरा समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों मिलते हैं किसी next knowledgeable वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों